आज की क्लास में हम देखेंगे Microsoft Word के Insert Tab के आगे की कैटेगरीज तथा उनके ऑप्शंस। पिछले वीडियो में हमने कुछ कैटेगरीज को क्लियर किया, जैसे पेज, टेबल्स, इंस्टॉलेशंस, जिसमें पेजेज, अपने clip arts, word art, shape, charts आदि के बारे में हमने अच्छे से क्लियर किया। अगर आप इनके बारे में नहीं जानते हो तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उन वीडियोस के लिंक दे रखे हैं, आप वहां से जाकर के इनको चेक कर सकते हो। तो आज की क्लास हम शुरू करते हैं और आज का जो हमारा टॉपिक है वो है लिंक्स। इस लिंक्स वाले कैटेगरीज के अंदर हम तीन ऑप्शंस दे रखे हैं, hyperlink, bookmark, Cross-reference. इनको हम अच्छे से देखेंगे क्योंकि ये क्या काम आता है। सबसे पहले हम इनके बारे में देख लेते हैं कि लिंक्स का मतलब क्या होता है। यानी कि जब हम कोई फाइल को किसी दूसरी फाइल से लिंक करवाते हैं, जैसे हम यूट्यूब पे या किसी ऑडियो वीडियो का जब हम कोई लिंक सेंड करते हैं तो उस लिंक के माध्यम से डायरेक्टली उसी पेज पे, उसी ऑडियो पे, उसी वीडियो पे डायरेक्टली हम पहुंच जाएंगे। तो इसी प्रकार से हम डॉक्यूमेंट में भी कुछ लिंक ऐड कर सकते हैं, कुछ फाइल्स के, कुछ ऑडियो के, कुछ वीडियो के हम लिंक्स ऐड कर सकते हैं ताकि हमारी फाइल पे क्लिक करने के बाद हम डायरेक्टली उस फाइल पे मूव कर सके, जा सके। तो इस फाइल के माध्यम से हम यूज करके देखेंगे लिंक्स वाली कैटेगरी के सारे ऑप्शंस। तो चलो सबसे पहले बात करते हैं hyperlink. Hyperlink क्या होता है इस चीज़ को मैं समझा देता हूँ कि इसमें तीनों जो ऑप्शंस दे रखे हैं वो कहीं ना कहीं किसी अदर फाइल को या फिर इसी फाइल के किसी टेक्स्ट को या पैराग्राफ को या फिर पेज को जोड़ने के काम आता है, लिंक करने के काम आता है। ठीक है, तो hyperlink की बात करें तो hyperlink दो फाइलों को या फिर दो चीज़ों को जोड़ने के काम आता है, लिंक करने के काम आता है। इसकी शॉर्ट की होती है कंट्रोल प्लस के। आप इस पर जैसे ही इस ऑप्शन पे माउस पॉइंटर को लेके जाओगे आपको इसकी शॉर्ट की दिखा दी। ऐसे सभी ऑप्शंस के आप शॉर्ट कीज दे, देख सकते हो। हम लास्ट में वीडियो के आपको इनकी सभी शॉर्ट कीज़ का एक अलग से वीडियो बना देंगे ताकि आपको अच्छे से समझ में आए और सभी प्रकार के ऑप्शंस की शॉर्ट की आपको एक जगह मिल जाएगी। सबसे पहले बात करते हैं हम hyperlink की। Hyperlink क्या होता है, ये दो फाइलों को लिंक करता है। तो चलो सबसे पहले मैं इस पर क्लिक करता हूँ। क्लिक करने के बाद में यहाँ पे कुछ ऑप्शंस दे रखे हैं जिनका हम यूज करके देखेंगे। तो सबसे पहले यहाँ पे कुछ लिखा हुआ है एग्जिटिंग फाइल फ्रॉम वेब। इसका मतलब क्या होता है कि अगर आपकी इस पेज के अंदर या इस फाइल के अंदर बाहर से, एग्जिटिंग का मतलब बाहर से कोई फाइल जोड़ना चाहते हो, ठीक है, तो आप इस ऑप्शन का यूज करके जोड़ सकते हो। मान लीजिए इस फाइल के अंदर मैं बाहर से कोई फाइल जोड़ना चाहता हूँ तो यहाँ से मेरे पास में बहुत सारी फाइल है, तो आप मान लीजिए मैं यहाँ पे जोड़ना चाहता हूँ आर्यन और ओके। जैसे ओके करोगे तो यहाँ पे देखो आपको ब्लू कलर का एक लिंक दिखाई दे रहा है। जैसे हम व्हाट्सएप पे या फिर कोई यूट्यूब लिंक्स हम सेंड करते हैं तो वहाँ पे ब्लू कलर का लिंक दिखाई दे रहा है। आप इस पर जैसे ही क्लिक करोगे तो आपकी जो भी फाइल थी वो ओपन हो जाएगी। चलो इस पर हम क्लिक करके देख सकते हैं। आप कंट्रोल के साथ क्लिक भी कर सकते हैं, राइट क्लिक करके आपको ऑप्शन सेलेक्ट करना है ओपन सॉरी ओपन hyperlink. जैसे क्लिक करूँगा तो यहाँ पे आपकी फ़ाइल ओपन हो जाएगी। ये यहाँ पे ओपन नहीं है क्योंकि ये फाइल ऑलरेडी मैंने कनेक्ट कर रखी है, इसलिए ये मैसेज दिखा रहा है। तो आपकी जैसे क्लिक करके आप इसको क्लिक करोगे तो आपकी फ़ाइल ओपन हो जाएगी। इसके बाद में हम नेक्स्ट ऑप्शन की बात करते हैं हाइपरलिंक के अंदर। तो यहाँ एक ऑप्शन आ रहा है पैलेस इन दिस डॉक्यूमेंट्स। अगर आप इसी फाइल के किसी डॉक्यूमेंट को जोड़ना चाहते हो या पैराग्राफ को या पेज को जोड़ना चाहते हो तो इस ऑप्शन का यूज करें। तो चलो मान लीजिए मैं आपको यहाँ पे कुछ मटेरियल्स आपको बना के दिखा देता हूँ। सबसे पहले हम यहाँ पे कुछ टाइप कर लेते हैं। यहाँ हमने तीन कर लिए टॉपिक्स टाइप कर लिए हैं। अब इस मान लीजिए इस टॉपिक्स के अंदर हमको जोड़ना चाहते हैं तो चलो हम इसको यहाँ हेडिंग भी दे देते हैं ताकि आपको अच्छे समझ में आए। अब हम उन टॉपिक के अकॉर्डिंग कुछ टाइप कर लेते हैं, कुछ मैटर, ताकि हम टॉपिक को लिंक कर सकें। तो यहाँ पे हमने टॉपिक्स डाल दिए, तीन टॉपिक्स हमने यहाँ पे हेडिंग में लिए थे, तीनों टॉपिक्स को हमने यहाँ पे क्लियर कर दिया। चलो सबसे पहले अब करना क्या है आपको, सबसे पहले आपको इन टॉपिक्स को हेडिंग में कन्वर्ट करना है। हेडिंग में कैसे कन्वर्ट करोगे, तो हमने पहले आपको बताया था होम टैब में जाओगे, यहाँ से कुछ हेडिंग्स बनी हुई है, तो हम यहाँ से प्रत्येक ऑप्शंस की हेडिंग बना लेते हैं। ठीक है, यहाँ से सभी को हेडिंग्स में कन्वर्ट कर लेते हैं।
तो यहाँ से हम हेडिंग में कन्वर्ट कर लिया इनको। अब ये देखो सभी प्रकार के वर्ड के टॉपिक्स के अंदर अलग अलग हेडिंग्स दे रखी है, ठीक है। अब सबसे पहले बात करते हैं यहाँ पे जो अपने टॉपिक्स बने हुए हैं, मैं इसको नंबर स्टाइल दे देता हूँ ताकि आपको अच्छे से दिखे। ये तीन टॉपिक्स है। आप चाहते हो कि जैसे हम बुक्स वगैरह बने होते हैं, हमारी बुक्स की इंडेक्स बनी होती है, तो हम जैसे फर्स्ट नंबर के पेज को निकालना है, जैसे मान लिया हमको पाँच नंबर का चैप्टर देखना है तो कौन से पेजेस भी, तो उसके सामने लिखा होता है। ऐसे ही अगर आप चाहते हो कि मैं एक्सेल पे क्लिक करूँ तो डायरेक्ट एक्सेल के टॉपिक पे हमको ये लेके जाए। अगर एम एस पावर पॉइंट पे क्लिक करूँ तो ये सीधा हमको पावर पॉइंट के टॉपिक पे लेके जाए। तो इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, इनको हाइपरलिंक के माध्यम से ऐड करना होगा, जोड़ना होगा। तो सबसे पहले चलो मैं इसको दिखा देता हूँ कैसे हम इसको ऐड करते हैं। तो सबसे पहले मैं इसको सेलेक्ट करता हूँ एम एस पावर पॉइंट को, और सीधा हम चले जाते हैं हाइपरलिंक पे। हाइपरलिंक पे जाने के बाद में आपको यहाँ पे इन दिस डॉक्यूमेंट, इसका मतलब क्या बताया था, इसी डॉक्यूमेंट के अंदर कोई फाइल को लिंक करना था। इसी डॉक्यूमेंट के अंदर हमारे टॉपिक्स, इस पर क्लिक करता हूँ। क्लिक करने के बाद में आपके सामने वो ऑप्शंस आ जाएंगे जो हमने हेडिंग्स बनाए। तो देखो यहाँ पे देखा तो आप पावर पॉइंट को पावर पॉइंट से क्लिक करना है और यहाँ से आपको ओके करना है, ठीक है। ऐसे ही आपको एक्सेल को क्या करना है, हाइपरलिंक के अटैच करना है एक्सेल से, और ऐसे ही करना आपको Ms Word को अटैच करना है Ms Word से। तो ये हमने क्या किया, सबसे पहले हमने टॉपिक के नाम क्रिएट किए, उसके बाद में हमने यहाँ पे कुछ पैराग्राफ टाइप किया टॉपिक के अकॉर्डिंग, तो और उनकी हेडिंग हमने बनाई। हेडिंग बनाने के बाद में हमने एक एक को हाइपरलिंक के माध्यम से ऐड कर दिया। अब चलो मान लीजिए अगर आप Ms Word पे क्लिक करते हो तो डायरेक्टली जैसे Ms Word पे क्लिक करोगे तो आपको डायरेक्टली Ms Word के टॉपिक पे लेके चला जाएगा। चलो मैं इसको करके दिखा देता हूँ। कंट्रोल के साथ भी क्लिक कर सकते हो आप, तो कंट्रोल के साथ हम क्लिक करते हैं, ये देखो सीधा Ms Word पे आ चुका है। ऐसे हम कर सकते हैं, इनको यूज कर सकते हैं, हाइपरलिंक को ऐड कर सकते हैं और देख सकते हैं हम कैसे यूज करके देखेंगे, ठीक है। ऐसे ही हम बात करें नेक्स्ट ऑप्शन की, बुकमार्क की, तो आप बुकमार्क का भी ऑप्शन यूज कर सकते हो। बुकमार्क क्या काम आता है, बुकमार्क आता है जैसे हम कोई भी चीज़ इस टेक्स्ट के अंदर या फाइल के अंदर कोई चीज़ ढूंढना चाहते हैं, मान लीजिए यहाँ पे कोई भी वर्ड हम ढूंढना चाहते हैं तो उनको कैसे हम ढूंढेंगे। तो मान लीजिए मैं फाइंड करता हूँ, मैंने यहाँ पे टाइप किया टू और मैं यहाँ पे क्लिक कर देता हूँ कर्सर को शुरू में, तो जैसे मैं फाइंड करूँगा देखो टू जहाँ पे भी टू है वो ऑटोमेटिकली यहाँ पे फाइंड कर रहा है, ठीक है। अब मैं चाहता हूँ किसी चीज़ को हाईलाइट करना, अगर मुझे हाईलाइट करना है केवल उसी टू को फाइंड करना है जो मैं चाहता हूँ। मान लीजिए मुझे इस वाले टू को फाइंड आउट करना है, ये जो लिखा हुआ है ये फाइंड आउट करने में इसको कलर कर देता हूँ ताकि आपको अच्छे से समझ में आए।
अब ये वाला टू है, इसी को सर्च करिए पूरी फाइल के अंदर से और किसी भी टू को सर्च ना करें। तो इसके लिए क्या करना होगा आपको, बुक मार्क, यानी बुक पे एक मार्क लगाना होगा जिसको आप ऐड कर सकते हो। चलो मैं इसको सेलेक्ट कर लेता हूँ यहाँ से और यहाँ से बुक मार्क पे क्लिक करता हूँ और यहाँ पे लिखना आपको टू, क्या लिखना है, टू। यहाँ से आप ऐड कर दो इसको और यहाँ पे ऐड कर दो, ठीक है। अब ऐड करने के बाद में आप फाइल को कहीं पे भी लेके जाओ, कहीं से भी आप जाओ, तो आप जैसे ही बुक मार्क पे जाओगे और इस गो टू पे क्लिक करोगे, टू को सेलेक्ट करते तो आप उसी टू पे लेके जाएगा जहाँ पे आपने सेलेक्ट किया था, ठीक है। ये आ चुका है। तो यहाँ से हम बुकमार्क का यूज कर सकते हैं। अगर आप क्रॉस रेफरेंस का यूज करना चाहो तो क्रॉस रेफरेंस का भी यूज कर सकते हो। जैसे हमने हेडिंग्स यूज की थी वैसे क्रॉस रेफरेंस का भी यूज कर सकते हो। तो चलो मैं इसको भी दिखा देता हूँ। हेडिंग्स मैंने बना रखी है ऑलरेडी और यहाँ पे हमने कुछ टॉपिक्स ले रखे हैं जो हमने टॉपिक्स अभी लिए थे, ठीक है। अब चलो हम सबसे पहले क्या करते हैं, क्रॉस रेफरेंस पे क्लिक करते हैं। तो देखो यहाँ क्रॉस रेफरेंस ऑटोमेटिक आ रहा है, PowerPoint, Excel, M S Word. तो आप इसको भी क्या कर सकते हो, ऐड कर सकते हो और बना सकते हो। तो ये था अपना लिंक्स का ऑप्शन जिसके माध्यम से हमने देखा कि डॉक्यूमेंट के अंदर अदर फाइल को या फिर इस डॉक्यूमेंट्स की फाइल को कैसे हम लिंक करते हैं, कैसे हम इसको क्रॉस रेफरेंस और बुकमार्क के माध्यम से ऐड करते हैं। अब हम नेक्स्ट ऑप्शन की बात करते हैं, header and footer. Header and footer क्या होता है वो मैं आपको एक थ्योरेटिकल के रूप में पहले समझा देता हूँ कि header का मतलब होता है शीर्षक और footer का मतलब होता है उपशीर्षक। यानी कि अगर आप Document File में कोई header डालना चाहते हो तो आप header डाल सकते हो और footer डालना चाहो तो footer भी डाल सकते हो। आप चाहो तो वैसे भी फाइल के अंदर ऐड कर सकते हो, लेकिन header और footer के माध्यम से ही ऐड क्यों करें, तो इसका एक रीज़न होता है कि header footer से अगर हम कोई चीज़ ऐड करेंगे तो आपकी Document File के अंदर जितने भी पेजेज आप लोगे उसमें ऑटोमेटिकली वो header footer ऑटोमेटिकली प्रिंट होगा। जैसे फॉर एग्जांपल किसी इंस्टीट्यूशन का हम नाम डालते हैं तो वो नाम क्या होता है सभी पेजों में ऑटोमेटिकली प्रिंट होता है। जैसे हम नोट्स वगैरह बनाते हैं या फिर कोई Document File बनाते हैं तो उसमें सभी में ऑटोमेटिक लिखा होता है। इसे बार बार लिखने की जो समस्या होती है वो नहीं रहती। तो आप header footer का यूज करके देख सकते हो। चलो मैं इसको यूज करके आपको दिखा देता हूँ। तो मान लीजिए हम यहाँ पे एक फ़ाइल क्रिएट कर लेते हैं। अब सबसे पहले हम इसमें कुछ header और footer के ऑप्शंस अप्लाई कर लेते हैं। सबसे पहले हम header पे क्लिक करते हैं। अब यहाँ से कुछ डिजाइंस दे रखी है header और footer की, तो आप जो भी डिजाइंस यहाँ से लेना चाहो तीनों में से वो भी ले सकते हो या एडिट भी कर सकते हो, रिमूव भी कर सकते हो। चलो हम पहले यूज करके देख लेते हैं। तो यहाँ पे मैं क्लिक करता हूँ, यहाँ पे हम कोई भी चीज़ डाल देते हैं header, जैसे इंस्टीट्यूशन का नाम हो, डॉक्यूमेंट का नाम हो। तो मैं यहाँ पे जैसे मान लीजिए डाल देता हूँ।
ठीक है, A.M E-LEARNING मैंने यहाँ पे हेडिंग डाल दी header के रूप में। तो जैसे मैं इसको यहाँ पे डाउन करता हूँ, स्क्रॉल करता हूँ, तो देखो सभी पेजों पे ऑटोमेटिक ये हेडिंग्स यहाँ से टाइप हो चुकी है। यहाँ पे ऑलरेडी आपको लिखी हुई मिलेगी जो header हमने डाला A.M E-LEARNING। तो यहाँ पे स्क्रॉल करके देखते हैं हम, तो देखो यहाँ पे सभी पेजेस पे ऑटोमेटिकली ये लिखा हुआ आ रहा है। ठीक है, तो ये हम header के माध्यम से यूज कर सकते हैं ताकि प्रत्येक डॉक्यूमेंट के प्रत्येक पेजेस पे ये हेडिंग्स ऑटोमेटिक लिखी हुई है। ऐसे हम बात करें footer की, तो आप footer भी यूज कर सकते हो। यहाँ से footer का ऑप्शन आ रहा है तो वही डिज़ाइन यहाँ से ले सकते हो। footer आता है पेज के बॉटम साइड में, header हमेशा टॉप साइड में आता है और footer हमेशा बॉटम साइड में आता है। तो चलो मैं ये वाले डिजाइन यहाँ से ले लेता हूँ और यहाँ पे से मैं कुछ टाइप कर लेता हूँ, जैसे कुछ ईमेल आईडी या फिर एड्रेस वगैरह जो भी आप लेना चाहो। तो मान लीजिए मैं यहाँ पे टाइप कर लेता हूँ। ठीक है, तो यहाँ से मैंने ये एक ईमेल आईडी मैंने टाइप कर ली। तो देखो यहाँ पे मैं स्क्रॉल करता हूँ तो यहाँ सभी पेजेस में ऑटोमेटिक देखो लिखी हुई आ रही है। ठीक है, तो यहाँ से हम क्या कर सकते हैं, header और footer का यूज कर सकते हैं। नेक्स्ट ऑप्शन की बात करें पेज नंबर। अगर आप डॉक्यूमेंट पे प्रत्येक पेजेस को आप नंबर देना चाहते हो तो यहाँ पेज नंबर के माध्यम से दे सकते हो। तो देखो यहाँ पे पेजेस के कुछ ऑप्शन आ रहे हैं, टॉप साइड में, बॉटम साइड में, पेज की मार्जिन के अकॉर्डिंग यूज करना चाहो या फिर करंट पोजीशंस पे यूज करना चाहते हो या फॉर्मेट एज ए नंबर्स का Formatting करना चाहते हो, जो भी आप यूज करना चाहो यहाँ से यूज करके देख सकते हो। तो मान लीजिए मैं यहाँ पे बॉटम साइड में इस पेजेस के नंबर लेना चाहता हूँ, इसमें भी वही साइज है, लेफ्ट साइड करना है, राइट साइड करना है या बॉटम साइड में करना है। तो यहाँ से मैं बॉटम साइड में ले लेता हूँ सेंटर का। ठीक है, लेफ्ट राइट सेंटर, तो यहाँ सेंटर में आते हैं ज़्यादातर पेजेस, तो यहाँ पे क्लिक करता हूँ। ये देखो यहाँ पे आपके प्रत्येक पेजेस पे ऑटोमेटिकली पेज नंबर यहाँ पे ड्रॉ हो जाएगा। ये देखो यहाँ पे ये पेजेस सभी पे ऑटोमेटिक काउंट होना स्टार्ट हो जाएगा। तो ऐसे हम पेज नंबर का ऑप्शंस का यूज कर सकते हैं। अब नेक्स्ट हम बात कर रहे हैं नेक्स्ट कैटेगरी, तो नेक्स्ट कैटेगरी है टेक्स्ट। अब इसमें सारे जो भी ऑप्शंस काम आएंगे वो टेक्स्ट से रिलेटेड काम आएंगे। अब इसको आप ध्यान से देखना तो आपको अच्छे से समझ में आएगा। तो सबसे पहले यहाँ आ रहा है Text Box, तो यहाँ पे मैं नीचे स्क्रॉल कर लेता हूँ और यहाँ पे यूज करके देख लेते हैं Text Box. Text Box का मतलब क्या होता है कि अक्षरों का एक बॉक्स, ऐसे कुछ डिजाइन्स किए हुए एम एस ऑफिस आपको प्रोवाइड करवाता है Text Box, जिसको आप यूज करके आप अच्छे से डिजाइन कर सकते हो, टेम्पलेट बना सकते हो। तो यहाँ से मैं Text Box यूज करता हूँ। यहाँ बहुत सारे डिजाइन दे रखी है, ड्रॉ का ऑप्शन भी आ रहा है, आप ड्रॉ भी कर सकते हो बनाना चाहो तो। तो यहाँ से कोई डिजाइन की आप ऑप्शन जैसे मान लीजिए ये लेता हूँ मैं यहाँ से, तो देखो यहाँ पे अपने पास में Text Box बना हुआ है। आप चाहो तो इसको डाउन भी कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ से स्क्रॉल कर लो। अब आप जो भी चाहो यहाँ से आप टाइप कर सकते हो।
ठीक है, तो यहाँ से हम कुछ भी टाइप कर सकते हैं, जितना आप मैटर टाइप करना चाहो टाइप कर सकते हो और देख सकते हो। तो ये था अपना Text Box का ऑप्शन। नेक्स्ट ऑप्शन की बात करें इंसर्ट में, तो यहाँ आता है Quick Parts. अगर आप कोई भी Quick Parts बनाना चाहते हो, इसका मतलब मैं समझा देता हूँ, इसके ऑप्शंस आगे भी आएंगे तो मैं आपको अच्छे से आगे समझाने वाला हूँ। तो इसका मतलब मैं ओरली आपको समझाता हूँ। क्विक पार्ट का मतलब शीघ्र से कोई भी आपको कंडीशन अप्लाई करनी है तो आप इसके माध्यम से यूज कर सकते हो और इसका ऑप्शंस को हम आगे अच्छे से क्लियर करेंगे। नेक्स्ट ऑप्शन की बात करें Wordart. Word art, word का मतलब क्या होता है, शब्द, आर्ट यानी कला। तो ऐसे शब्द जो आकृति, जिनकी कलाकृति होगी, मतलब कुछ डिजाइन्स किए हुए होंगे, कुछ डेकोरेट शब्द होंगे, तो आप यहाँ से यूज कर सकते हो, जो हम टेम्पलेट्स के रूप में यूज कर सकते हैं। टेम्पलेट्स हम बनाना चाहते हो टेम्पलेट्स भी बना सकते हो। चलो यहाँ से यूज करके दिखा देता हूँ। अब इसमें कुछ डिजाइन्स किए हुए क्या है, कुछ आपके आर्ट्स के रूप में वर्ड दे रखे हैं। आप जो भी डिजाइन आपको अच्छी लगी आप यूज कर सकते हो। तो मान लीजिए मैं इसको यहाँ से क्लिक करता हूँ, ठीक है। अब यहाँ पे ये वो टेक्स्ट की साइज आप बढ़ाना चाहो तो बढ़ा सकते हो, कम करना चाहो तो कम भी कर सकते हो, ठीक है। यहाँ से जितनी लेना चाहो ले सकते हो, यहाँ बोल्ड करना चाहो बोल्ड कर सकते हो, इटैलिक करना चाहो इटैलिक कर सकते हो। चलो मैं यहाँ पे कुछ टाइप करता हूँ। अब यहाँ पे देखो ये अपना टेक्सेज अपने बना लिया। जैसे मैंने कहा था कोई भी डॉक्यूमेंट में ऐड करते हो तो इसके लिए एडिशनल फॉर्मेट ओपन होता है, तो यहाँ फॉर्मेट मेन्यू ओपन हो चुका है। अब मैं इसको ऑप्शंस को अच्छे से क्लियर करके दिखाता हूँ। इसमें आधे ऑप्शंस आपको पहले ऑलरेडी समझा दिए गए हैं, तो पिछले वीडियो में आप देख सकते हो, जिनका डिस्क्रिप्शन में उनका सभी वीडियोज़ का लिंक दे रखा है। तो यहाँ लिखा है एडिट, अगर आप इसमें कोई मिस्टेक हो चुकी है या फिर आप इसमें कोई चेंजेस करना चाहते हो, आप एडिट पे क्लिक करके इसको चेंज कर सकते हो, ठीक है। इसके बाद में ऑप्शन आ रहा है स्पेसिंग। अगर आप इन लाइनों के बीच में जो अक्सर लिखे हुए यहाँ पे कैरेक्टर, उनके बीच में स्पेस कम करना चाहते हो या बढ़ाना चाहते हो, यहाँ पे कुछ ऑप्शन दे रखे हैं। वेरी टाइट, बहुत पास पास, टाइट का मतलब और ज़्यादा पास, नॉर्मल अपना टेक्स्ट की जो स्पेसिंग है, लूज, बहुत ज़्यादा लूज हो जाएंगे, वेरी लूज करना तो और भी ज़्यादा यूज कर सकते हो। देखो तो आप जैसा यूज करना चाहो, मैं इसको नॉर्मल रखता हूँ, तो यहाँ से यूज करके देख सकते हो। यहाँ पे उसके कुछ डिजाइन्स दे रखे वो भी आप यूज़ कर सकते हो। देखो यहाँ से तो आप ये जो ऑप्शन है आप इनका यूज कर सकते हो। तो मैं इसको नॉर्मल रहने देता हूँ। ये इसकी मार्जिन्स होती है, सेंटर लेफ्ट राइट जैसा लेना चाहो आप ले सकते हो। इसके बाद में यहाँ देखो दे रखा है वर्ड स्टाइल, यानी Wordart की जो स्टाइल होती है वो आप यूज कर सकते हो। तो अलग अलग डिजाइन से आप जिसको भी क्लिक करोगे वो चेंज कर देगा ऑटोमेटिक। तो यहाँ से आप यूज करके देख सकते हो, चेंजेज कर सकते हो, ठीक है। मैं इसको नॉर्मल रहने देता हूँ। ये एक वर्टिकल साइज में है तो आप इसको वर्टिकल भी कर सकते हो। चेक करना तो चेक कर सकते हो। जैसे क्लिक करता हूँ यहाँ से, देखो आप इसको स्क्रॉल करके देख सकते हो, यहाँ पे वर्टिकल हो चुका है, ये देखो, ठीक है। तो यहाँ से आप यूज करके देख सकते हो, जो आपको अच्छा लगे आप इसमें से डिज़ाइन को यूज कर सकते हो। इसके बाद में लिखा है सेव फिल, जो आपको पहले भी ऑलरेडी बताया था। आप इसी के अंदर जो आपका टेक्स्ट है इसके अंदर आप कलर चेंज करना चाहते हो, इमेज लगाना चाहते हो, तो आप यहाँ से यूज कर सकते हो। ये देखो यहाँ से कलर चेंज हो जाएगा, जो भी आप अच्छा लगे आप यूज कर सकते हो।
अगर आप चाहते हो इसमें कलर वगैरह देना, जो आपको पहले समझाया था ऐसी डिजाइंस देना, तो आप डिजाइंस दे सकते हो। इसमें से बहुत सारी डिजाइनें आ रही है, जो भी आपको अच्छा लगे यहाँ से यूज करके देख सकते हो। कुछ ऐसे पैटर्न्स आपको लेना है इसमें, देखो अलग अलग डिजाइंस के आ रहे हैं, जो भी अच्छा लगे आप यूज कर सकते हो, ठीक है। इसके बाद में यहाँ पर ऑप्शन है आउटलाइन। अगर टेक्स्ट के आउटलाइन यानी टेक्स्ट के बाहर जो लाइन है वो आप यहाँ से चेंज कर सकते हो। देखो कलर अलग अलग चेंजेस करना चाहो या अलग अलग डिजाइन के कलर दे रखे हैं, आप जो भी अच्छा लगे आपको यूज कर सकते हो, ठीक है। उसके बाद में यहाँ पे शेप की डिजाइन, इसको आप जानना चाहते हो कि आप एक लोगो बनाना चाहते हो, एक अच्छा सा डिजाइन देना चाहते हो इसको, तो आप यहाँ से बना सकते हो। देखो अलग अलग डिजाइन दे रखी है, आप जैसे डिजाइन में लोगे इसको टेक्स्ट को, वो अलग अलग डिजाइन दे सकती है, ठीक है। तो यहाँ से हम अलग अलग डिजाइन इसका यूज करके देख सकते हैं। जो भी आपको अच्छा लगे आप डिजाइन यहाँ से यूज करके ले सकते हो, जो भी आपको अच्छा लगे आप दिखा सकते हैं यहाँ से। इसके बाद में हम बात करते हैं यहाँ पे इसकी शैडो इफेक्ट, इसके पीछे जो छाँव दे रही है उसको आप चेंज करना चाहते हो, हटाना चाहते हो तो नो कर दो। देखो यहाँ पे अलग अलग डिजाइन से शैडो इफेक्ट दे रखी है, जो भी आपको अच्छा लगे यहाँ से यूज करके देख सकते हो आप, ठीक है। मैं इसको नो कर देता हूँ। इसके बाद में शैडो इफेक्ट को डिजाइन करने का काम आता है। जैसे मान लीजिए यहाँ पे शैडो इफेक्ट है, अब इसको आप चेंज करना चाहते हो, देखो जिधर आप लेके जाना चाहते हो अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हो, जो भी आपको अच्छा लगे, ठीक है। ये थ्री डी इफेक्ट है, अगर आप टेक्स्ट को ऐसे थ्री डी में बनाना चाहते हो थ्री डी में भी बना सकते हो, जो भी आपको अच्छा लगे। इसके बाद में थ्री डी ऑप्शंस को डिजाइन करने, ये पोजीशन आता है जो आपको पहले बताया था, लेफ्ट राइट सेंटर में इसको कहाँ लेके जाना चाहते हो वो यूज कर सकते हो। ये आपका in front of text, behind text, text को टेक्स्ट picture के पीछे लेके जाना, सामने लेके आना, तो वो सारी चीज़ मैंने ऑलरेडी आपको बता दी है, आप पिछली वीडियो को देख सकते हो, ठीक है। ये रोटेट का ऑप्शन यहाँ से जो साइज़ आपको दे रखी है आप यहाँ से बढ़ा सकते हो इसकी साइज़ को, और यहाँ से भी इसकी साइज़ को आप बढ़ा सकते हो। रोटेट करना तो रोटेट भी कर सकते हो, देखो यहाँ पे रोटेट दे रखा है 90 डिग्री लेफ्ट। रोटेट करने के बाद यहाँ पे आपको दिखाई देगा, तो आप यहाँ से यूज कर सकते हो। यहाँ पे डाउन करके देख सकते हो, ये देखो यहाँ पे, ठीक है। तो आप इसको यूजेज करके देख सकते हो। उसके बाद में यहाँ पे बात करें हम नेक्स्ट ऑप्शन की, तो नेक्स्ट ऑप्शन आ रहा है यहाँ पे अपना Drop Cap. Drop Cap kya hota hai वो मैं आपको समझा देता हूँ। Drop Cap का मतलब होता है जब हम कोई सेंटेंस लिखते हैं, कोई पैराग्राफ लिखते हैं, तो कई बार हमने देखा होगा जैसे मैगजीन्स वगैरह में देखते हैं कि फर्स्ट कैरेक्टर बहुत बड़ा होता है उनका, लाइन्स का या पैराग्राफ का पहला अक्षर बहुत बड़ा होता है, तो हम Drop Cap यूज कर सकते हैं। दो प्रकार के होते हैं Drop Cap, तो यहाँ से हम यूज कर सकते हैं इन मार्जिन्स के अकॉर्डिंग और ड्रॉप कैप के रूप में। तो चलो मैं आपको यूज करके दिखा देता हूँ। सबसे पहले मैं यहाँ पे सेलेक्ट करता हूँ, या मान लो इस पैराग्राफ पे क्लिक कर लो कहीं पे भी, और मैं Drop Cap पे क्लिक करता हूँ, देखो, ठीक है। तो आपको अलग अलग दो डिजाइन है, मार्जिन्स में यहाँ इक्वल आएगा आपका पैराग्राफ और इसमें ऐसे आएगा, ठीक है। तो आप ये यूज करके देख सकते हो, Drop Cap भी यूज करके देख सकते हो। आप अपने हिसाब से मॉडिफाई कर सकते हो इसको, साइज को कम ज़्यादा कर सकते हो जैसा लेना चाहो। इसके बाद में आया Signature Line. अगर आप अपने डॉक्यूमेंट में Signature Line डालना चाहते हो तो आप यहाँ Signature Line भी डाल सकते हो। चलो मान लें मैं आपको दिखा देता हूँ, यहाँ पे एक Signature Line डालना है यहाँ पे अपनी संस्था का या फिर अपनी जो भी डॉक्यूमेंट है उसके अकॉर्डिंग। तो यहाँ क्लिक करोगे, यहाँ पे आप सिग्नेचर लिख सकते हो, जो भी सजेस्टेड हो। मान लीजिए मैं कर लेता हूँ यहाँ पे, ठीक है। तो यहाँ से मैं जिसको डाउन करूँगा तो यहाँ पे अपने Signature Line का एक बॉक्स आपको दिखा दे। इसको मॉडिफाई कर सकते हो, चेंज करना चाहो चेंज भी कर सकते हो, ठीक है। जो आपको अच्छा लगा आप यहाँ से यूज करके देख सकते हो। इसके बाद में आ रहा है Date एंड टाइम। अगर आप real date and time use करना चाहते हो जो आपके सिस्टम में यहाँ पे अपडेट हो रही है तो वो भी आप यहाँ से यूज कर सकते हो। इसके अलग अलग फॉर्मेट है, आप जो भी फॉर्मेट यहाँ से यूज करना चाहो यूज करके देख सकते हो, ठीक है, जो भी आपको अच्छा लगे। एक आता है ऑब्जेक्ट। ऑब्जेक्ट का मतलब होता है कि आप जो प्रोग्राम यूज कर रहे हो, जो फाइल आपने बना रखी है वो Ms Word के अंदर हम यूज कर रहे हैं। आप चाहते हो इसमें पावर पॉइंट की कुछ फाइल ऐड करना चाहते हो या एक्सेल से कोई फाइल ऐड करना चाहते हो और उसमें कुछ वर्क करना चाहते हो तो आप ऑब्जेक्ट के माध्यम से यूज कर सकते हो। देखो यहाँ पे फाइल के नाम दे रखे हैं, जो अभी आप सॉफ्टवेयर यूज करना चाहो तो सॉफ्टवेयर का यूज कर सकते हो। मान लीजिए यहाँ पे मैं एक्सेल के चार्ट यूज करना चाहता हूँ, चार्ट पे क्लिक करता हूँ, ओके करता हूँ, तो यहाँ पे आपको एक्सेल का पार्ट ओपन हो जाएगा। ये एक्सेल ओपन हो चुका है, आप यहाँ से यूज कर सकते हो। तो मैं इसको जैसे यहाँ से क्लोज करूँगा तो ये ऑटोमेटिकली अपने एक्सेल में क्लोज होकर के अपने Ms Word में ऐड हो जाएगा। देखो यहाँ से यूज कर सकते हो आप, ठीक है। तो ये ऑब्जेक्ट का यूज कर सकते हैं हम। इसके बाद में नेक्स्ट ऑप्शन करते हैं, नेक्स्ट कैटेगरी की बात करें यहाँ पे तो यहाँ है सिम्बल्स। सिम्बल्स का मतलब होता है ऐसे सिम्बल्स जो आप कीबोर्ड से टाइप नहीं कर पाते हो तो वो आप यहाँ से यूज कर सकते हो। अब इसमें दो कैटेगरी के ऑप्शंस दे रखे हैं। एक दे रखा है इक्वेशन। इक्वेशन का मतलब होता है ऐसे सिंबल मैथमेटिकली फॉर्मूलाज वगैरह आप यूज करना चाहते हो तो यहाँ से यूज कर सकते हो। चलो इस पर क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे एक अलग ही इक्वेशंस की विंडो ओपन हो जाती है, जिसमें बहुत सारे टूल्स दे रखे हैं, आप यहाँ से भी यूज कर सकते हो, फॉर्मूलाज यूज कर सकते हो। आपको ऐसे फार्मूला यूज करना है तो आप यहाँ पे क्लिक करके यूज कर सकते हो, जो भी आपको अच्छा लगे, ठीक है। तो आप यहाँ से mathematically formulas, matrix, operators, limit and long, functions, ये आप यूज करके देख सकते हो। इसके बाद में आता है सिंबल का ऑप्शन। ऐसे सिंबल जो हम कीबोर्ड से टाइप नहीं कर पाते हैं तो वो सिंबल आप यहाँ से टाइप कर सकते हो। तो यहाँ पे मोर सिंबल्स पे क्लिक करोगे, यहाँ बहुत सारे सिंबल्स आपको दिखाई देंगे जहाँ से आप यूज कर सकते हो। जैसे मान लो मैं यहाँ पे ये सिंबल यूज करके दिखा देता हूँ आपको, ठीक है। इंसर्ट करोगे तो यहाँ पे ऑटोमेटिक ये ऐड हो जाएगा। आप लैंग्वेज चेंज करके भी यहाँ से सिंबल चेंज कर सकते हो, जो भी आपको अच्छा लगे, तो यहाँ पे आप यूज करके देख सकते हो। तो, तो आज की क्लास में हमने सीखा Ms Word का इंसर्ट मेन्यू और इसके सारे ऑप्शंस को हमने Step by Step करके अच्छे से क्लियर किया। Thank you.